तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। मेरा नाम है अतुल शुक्ला और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए मध्य प्रदेश अतिथि शिक्षक भर्ती से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी है। जैसा कि आपको पता है भाई, दूसरा चरण मध्य प्रदेश अतिथि शिक्षक भर्ती का शुरू हो गया है, साथ ही साथ में तीसरा चरण भी साथ में शुरू हो गया। लैब वालों की ज्वाइनिंग भी साथ में ही हो रही है। नया आदेश आ गया है जिसमें आपको बताया गया है कि कैसे कैसे आपको क्या क्या करना है। पूरी समय सारणी जारी कर दी गई है, कब आपकी मेरिट बनेगी, कब आपको ज्वाइनिंग मिलेगी, कब आपको स्कूल में जाना है, क्या-क्या नियम कायदे कानून है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट है, वो सब कुछ ऑफिशियल आदेश में आ गया। तो पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं जिससे कि आप अच्छे से अप्लाई कर सकें और संपूर्ण जानकारी आपके पास में हो। इसके बाद में हम एक वीडियो बनाएंगे जहां पर आपको दिखाएंगे ही कैसे आपको अप्लाई करना है, step by step Google search से लेकर के ज्वाइनिंग लेटर तक संपूर्ण जानकारी स्टेप बाय स्टेप आपको समझाएंगे, जिससे कि आप कोई गलती ना करें और फिर पुराने अतिथियों की तरह आपको फंसना ना पड़े। ठीक है, तो थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए, अगले आधे घंटे में आपके लिए पूरा रिसर्च करके वो वीडियो हम लेकर के आने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहले आदेश देख लेते हैं जिससे कि आपको सारी जानकारी मिल सके। देखिए, अभी कल शाम तक जब हमने देखा था तो यहाँ पर लेकर के आया था भाई 4 सितंबर 2024 से 7 पी एम टाइम कर दिया गया है, लेकिन अब ये चीज़ें हट गई हैं और अब आपको ऑफिशियल आदेश आ रहा है और अब, अब आप लोग अप्लाई भी कर सकते हैं। अब पहले ऑफिशियल आदेश में क्या-क्या दिया गया है पहले इसको पढ़ लीजिए, उसके बाद में ही अप्लाई कीजिएगा। ठीक है ना, अभी जल्दबाजी में गड़बड़ी मत कीजिएगा। 4/9/2024 को यह जो है ऑफिशियल आदेश कल शाम को जारी किया गया है। समस्त संभागीय संयुक्त संचालक लोक शिक्षण संचालनालय इन सबको भेजा गया है। विषय है शैक्षणिक सत्र 2024-25 में शासकीय विद्यालयों में रिक्त पदों के विरुद्ध आवेदकों हेतु शाला विकल्प चयन के संबंध में, यानी कि आप अपना स्कूल कैसे चॉइस कर सकते हैं जहां पर आप पढ़ाना चाहते हैं उसके संबंध में यह आदेश जारी किया गया है और पूरी समय सारणी भी इसमें दी गई है। चलिए पूरा पढ़ लेंगे, बारीकी से पढ़ेंगे जिससे कि आगे परेशानी ना हो। मध्य प्रदेश स्कूल, स्कूल शिक्षा विभाग में शासकीय विद्यालयों में शैक्षणिक व्यवस्था के सुचारू रूप से संचालन हेतु रिक्त पदों के विरुद्ध अतिथि शिक्षक की व्यवस्था की जाती है। सत्र 2024-25 में शासकीय विद्यालयों में रिक्त पदों के विरुद्ध अतिथि शिक्षक व्यवस्था हेतु जी एफ एम एस पोर्टल पर जिन आवेदकों के पास सत्यापित स्कोर कार्ड एवं ई के वाई सी की गई है वह स्वयं की लॉगिन I D का प्रयोग कर जी एफ एम एस पोर्टल पर ऑनलाइन शाला विकल्प चयन की कार्रवाई कर सकेंगे। अतः अतिथि शिक्षक के रूप में कार्य करने हेतु इच्छुक आवेदक अतिथि शिक्षक पोर्टल पर शाला चयन हेतु निम्नानुसार कार्रवाई करें। इस तरह से आपको कार्रवाई करना है। क्या-क्या कार्रवाई है देख लीजिए। नंबर एक, आवेदकों द्वारा जी एफ एम एस पोर्टल पर शाला विकल्प के लिए की जाने वाली कार्रवाई। सबसे पहले आवेदक जिनके पास सत्यापित स्कोर कार्ड है, ई, ई आधार के वाई सी है, वे लिंक, यही आपका गूगल लिंक जो है M P dot G O V dot in G F M S portal, आप सीधे जी एफ एम एस डाल देना गूगल पर, वो आ जाएगा। ठीक है, अगले वीडियो में आपको बताएंगे कि आपको कैसे करना है, बिल्कुल एग्जाम्पल के तरह बताएंगे। ठीक है, लाइव। आवेदकों को सर्वप्रथम अपनी प्रोफाइल प्रदर्शित करनी होगी जिसमें वह अपनी फोटो अपलोड करेंगे। सबसे पहले आपको अपनी फोटो अपलोड करनी है जो 300 के बी से अधिक की नहीं होनी चाहिए। उसके बाद में आवेदक G F M S counselling option का चयन कर व्यू माई वैकेंसी ऑप्शन के माध्यम से आवेदकों के स्कोर कार्ड में उपलब्ध पैनल के आधार पर रिक्तियों की जानकारी प्राप्त करेंगे। ठीक है, तो आपको ये देख लेना है कि आपके ब्लॉक में कितने स्कूल में कितनी वैकेंसियाँ हैं। उसके बाद में क्या करना है, देखिए यहाँ देखिए, ठीक है, रिक्तियों की जानकारी लेंगे। अतिथि शिक्षक हेतु संभावित रिक्तियां G F M S portal पर आवेदक के लॉगिन पर जिलेवार, ब्लॉकवार, पैनलवार प्रदर्शित होंगी, जिसमें अतिथि शिक्षक रिक्ति कोड एवं रिक्तियों की संख्या प्रदर्शित होगी। तो जौन जौन सी रिक्तियां आपको दिख रही हैं, जो जो सी, उन सब रिक्तियों के जो कोड दिए हुए हैं उन कोड को आपको नोट डाउन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में आवेदक शाला विकल्प चयन करने हेतु अतिथि शिक्षक रिक्त कोड को दर्ज करें। रिक्ति कोड की जानकारी दर्ज करने के उपरांत विद्यालय एवं संबंधित रिक्त के पैनल की जानकारी प्रदर्शित होगी। जैसे ही आपको कोड डालेंगे तो आपके सामने पूरी रिक्तियों की जानकारी आपके सामने आ जाएगी। उसके बाद में शाला विकल्प चयन करने हेतु आवेदक को विकल्प चयन हेतु कोई सीमा निर्धारित नहीं की गई है, अतः आवेदक अधिक से अधिक संख्या में शाला विकल्प का चयन करें। जितनी भी आपको शाला विकल्प दिख रहे हैं उन सब की शालाओं का आप चयन कर लीजिए, सारे स्कूलों का चयन कर लीजिए, भाई पता नहीं कौन से में हो जाए, ठीक है ना, सबका चयन कर लेना है आपको एक तरफ से, सबकी जो है रिक्ति कोड आपको उसमें डाल देना है। उसके बाद में देखिए, आवेदक द्वारा शाला विकल्प का चयन करने के उपरांत जानकारी में त्रुटि होने पर त्रुटिपूर्ण शाला के विकल्प को डिलीट कर सकेंगे। मान लीजिए आप नहीं चाहते हैं कि हम इसमें ज्वाइनिंग हो तो आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, इसमें यह भी बोला गया है कि शाला विकल्प का एक बार आपने जानकारी लॉक कर दी, त्रुटि जो हो गई उसको सही करने के बाद में एक बार अगर आपने लॉक कर दी तो फिर आप उसमें कोई भी परिवर्तन या संशोधन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। शाला विकल्प चयन की कार्रवाई सावधानी पूर्वक करें। जानकारी एक बार लॉक होने के उपरांत किसी प्रकार का संशोधन नहीं किया जाएगा। यदि किसी आवेदक का एक से अधिक पैनल में स्कोर कार्ड है तो वह समस्त पैनल में शाला विकल्प चयन कर सकेगा। पैनल सह शाला की प्राथमिकता के आधार पर शाला आवंटन होगा। यदि किसी आवेदक का score card panel S S one, S S two, S S three तीनों का है तो आवेदक जिस पैनल में जिस स्कूल को प्राथमिकता देना चाहता है उसी क्रम में शाला विकल्प का चयन करें, ठीक है। उदाहरण के लिए किसी आवेदक का एस एस टू का एक स्कूल पहली प्राथमिकता है तथा एस एस वन का एक स्कूल दूसरी प्राथमिकता के रूप में चयन कर सकता है। पैनल के साथ रिक्तियों का क्रम आवेदक को निर्धारित करना होगा। आप वर्ग एक की ज्वाइनिंग लेना चाहते हैं, वर्ग दो की, वर्ग तीन की, तो उसी क्रम में आपको डालना होगा। अर्थात जिस शाला का G F M S portal पर रिक्ति कोड प्राथमिकता क्रम में दर्ज करें वही पैनल एवं रिक्ति कोड मेरिट क्रम में आवंटित होगी। मान लीजिए आप, आपने पहले वर्ग दो को ले लिया और आप वर्ग एक के लिए एलिजिबल हैं तो फिर भाई आपको वर्ग दो ही मिलेगा, वर्ग एक नहीं मिलेगा, ठीक है। इसलिए अगर आप वर्ग एक में एलिजिबल हैं तो पहले वर्ग एक को डालिए चयन, चयन उसमें शाला चयन में, उसके बाद में वर्ग दो को डालिए। आवेदक द्वारा शाला विकल्प चयन की जानकारी दर्ज करने के उपरांत सबमिट एंड लॉक कर सकेंगे। एक बार आपने शाला विकल्प की जानकारी दर्ज कर दी, फिर आप सबमिट करके लॉक कर दीजिएगा, ठीक है। नंबर दो, सामान्य निर्देश क्या है ये देख लीजिए। आवेदक का किसी एक पैनल में विद्यालय आवंटन होने पर दूसरे पैनल में विद्यालय आवंटन नहीं होगा। एक बार आपको विद्यालय मिल गया, एस एस टू में मिल गया, तो फिर आप एस एस वन में नहीं जा सकते हैं। आवेदक को यह सूचित किया जाता है कि वे अपनी सुविधा के अनुसार रिक्तियों को पृथक से कागज पर लिख लें। कौन से विद्यालय में कितनी रिक्तियां हैं उसका कोड वो आप अलग से लिख लें, जिससे कि आपको प्राथमिकता क्रम देने में कोई दिक्कत ना हो। प्राथमिकता क्रम निर्धारित करने के उपरांत ही प्रविष्टि करें। जैसे विद्यालय में प्रविष्टि करेंगे उसी आधार पर, उसी नियमानुसार आपको प्राथमिकता निर्धारित होती जाएगी। अतिथि शिक्षक हेतु रिक्तियाँ परिवर्तनशील होंगी, जैसे नवीन शिक्षक की पदस्थापना, स्थानांतरण, उच्च पद प्रभार, सेवानिवृत्त, मृत्यु के कारण से अतः किसी रिक्ति, मतलब वही बात जो अगर कोई नियमित अतिथि शिक्षक आ गया तो अतिथि शिक्षक भाई हट जाएगा, सीधा सीधा ये बोला है। विद्यालय में नियमित शिक्षक की पदस्थापना होने पर अतिथि शिक्षक की सेवाएं स्वतः ही समाप्त हो जाएंगी, ये तो पहले भी बताया गया था। विद्यालय आवंटन प्रक्रिया के समय पोर्टल पर प्रदर्शित रिक्त के विरुद्ध ही ज्वाइनिंग की रिक्वेस्ट शाला प्रभारी के पोर्टल पर पोर्टल के माध्यम से की जाएगी। आगे देखते हैं कुछ और नियम इसमें। अब सीधे अपन चलते हैं समय सारणी पर। ये नियम आपको बता दिए गए हैं भाई कैसे कैसे आपको ज्वाइनिंग करनी है। अभी कुछ देर में वीडियो बना देंगे तो आपको और क्लियर हो जाएगा। समय सारणी देख लीजिए। सबसे पहले आवेदक द्वारा GFMS portal पर शाला विकल्प का चयन 4 तारीख से 9 तारीख तक आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। 4 से 9 के बीच में शाला विकल्प का चयन कर सकते हैं। शाला विकल्प चयन के उपरांत मेरिट के आधार पर आवेदकों का विद्यालय आवंटन 10/9/2024 को आपका मेरिट बन जाएगी और विद्यालय आपको मिल जाएगा। आवेदक द्वारा आवंटित विद्यालय में उपस्थिति 11/9/2024 से आप लोग जो है, जो भी विद्यालय आपको मिलता है आपको वहाँ पर ज्वाइनिंग अपनी देना है। शाला प्रभारी GFMS portal पर ज्वाइन किए गए अतिथि शिक्षक का प्रमाणीकरण करेंगे। ग्यारह नौ को जैसे ही आप पहुंचेंगे तो शाला प्रभारी आपका प्रमाणीकरण कर देंगे, बोल देंगे हाँ भैया ये जो टीचर है वो हमारे स्कूल में आ चुके और ये काम ये, ये काम करने के लिए उनको ग्यारह तारीख से चौदह तारीख तक का समय दिया गया है। उक्त निर्देश अनुसार कार्रवाई करना सुनिश्चित करें। और यहाँ पर आपको साइन देखने को मिल रहे हैं, अपर संचालक लोक शिक्षण संचालनालय मध्य प्रदेश भोपाल के साइन आपको देखने को मिल रहे हैं। चार नौ दो हज़ार चौबीस का ये लेटर है, ठीक है। किस किस को भेजा गया है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, सभी प्रमुख अधिकारी जो कलेक्टर समस्त जिले, यानी कि सभी जिलों के लिए इसको जो है भेज दिया गया है और सभी जिलों में अब ये कार्यवाही जो है वो शुरू हो चुकी है, ठीक है। तो ये सारे नियम और शर्तें थी। आपको ज्वाइनिंग जो है आप 11 तारीख से पढ़ाने जा सकते हैं अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो, ठीक है। बाकी वेतन वगैरह क्या है वो हम समय समय पर आपको सूचित करते रहेंगे, कोई नई जानकारी मिलेगी तो वो भी हम सूचित करेंगे। इसके बाद में हम वीडियो लेकर के आने वाले हैं जिसमें लाइव आपको दिखाने वाले हैं कि कैसे कैसे आपको ज्वाइनिंग अपनी लेना है, यानी कि गूगल सर्च से लेकर के ज्वाइनिंग लेटर तक की संपूर्ण जानकारी आपको हम अगली वीडियो में देने वाले हैं। अच्छी खासी रिसर्च करने के बाद में ही हम वो वीडियो लेकर के आ रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा, मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ में अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।